शुरू करता हूँ खुड़ा पहले मुझे बोलने की आदत है तो कुछ सवाल है मेरे भी कि हम सूपर पावर क्यों बनना चाहते हैं और ये चाहत कहां से आ रही है इसके पीछे कोई समाजिक, आर्थिक, राजनितिक, मनोवैग्यानिक कारण है भी क्या ये ड्रीम हमारे लिए सपना नया है या कहीं से किसी का यूजड किया हुआ माल इधर इंपोर्ट होके आ रहा है क्योंकि इंडिया में ऐसा माल बहुत आता है और फिर इसके मनोवैग्यान को थोड़ा समझना होगा कि अकसर हम अपने खलनाया को कैसे देखते हैं मुहले में कोई अगर बलशाली औ और बलवान व्यक्ति डादा टाइप का होता है वो कई तरह के गलत काम करता है लेकिन कहीं ना कहीं हम अपने भीतर जब हारते रहते हैं उससे तो उससे प्रेरित भी होने लगते हैं और इस सोच को बहुत अच्छी तरीके से किसी ने कॉंटर्ट किया हमारे दिल और भी निकलता है और विलन भी निकलता है हीरो के साथ एडवांटिज यह है कि अच्छे गाने हैं लव सॉंग्स हैं और हिरोईण है लेकिन विलन भी अच्छा कपड़ा पहनता है तो ऐसी कोई बात नहीं है लेकिन हमारा हीरो एक मोबाइल फोट की तरह आता है और आप देख से फिल्म खत्म हो जाती है और हम बहुत खुश हो जाते हैं तो यह एक देखना पड़ेगा कि हम ताकत को कैसे पहचानते हैं और यह क्या हमारे भीतर की कोई हीन ग्रंथी कॉंपलेक्स है जो हम सुपर पाउर बंकर शायद उसे निप्टाना चाहते हैं कैसा इंडिया होना चा है जो सहीं तरह से जो एक सिस्टम है उसे इंकार करते हुए दरखिनार करते हुए सीरिया पर अटैक कर देना चाहते हैं अगर ऐसे बलशाली नायकों को का इंतजार अगर हम कर रहे हैं तो फिर हमें इस सूपर पावर के कंस्ट्रक्ट को ठीक से देखना समझना चाहिए नहीं है जो हमारे विहार के शहाब देन या यूपी के राजा भाईया हर दिन दूसरे के खेत खलियान में घुसे रते हैं कभजा करने के लिए तो यह एक देखना पड़ेगा कि यह सूपर पावर जैसे अब हमारा नायक जो है फिल्मों का वो अपने हीरो होने से बोर हो च चला आता है तो यह एनिमेशन का दौर है और एनिमेशन फिल्में जहां सूपर मैन, सूपर शक्ती मान, ब्रिटानिया प्रायोजीत होती हैं वो सब बच्चों में बहुत लोग प्रियव होती हैं तो हमें देखना पड़ेगा कि हम जब एक लोगतंत्र में मच्चूर हो रह तो हमारे आए परमानों बंग बनाने का मोधियारी में फोल दीजे ऐसे ही गाओं में लोग कटे बना कर घूंते रहते हैं तो एक तरह से यह देखना पड़ेगा कि कहीं हम सूपर पावर की चाहत को यह जो चाहत हम अपने भीतर लाए हैं कहीं हमारे भीतर की negativity का कोई तुर ने भारत की समस्याओं को देखा उनके जरीया हम चाहने की कोशिश करेंगे कि क्या है वो चीज जो दूर किया जाए और अच्छा भारत बन सके भले ही वो सूपर पावर नहों लेकिन एक अच्छा रहने लायक भारत बन सके कोई आये तो कहें कि हां हमें यहीं रहना है यह बड़ा ही दिलदार हिंदुस्तान है और यहां रहने की बात ही कुछ और है भले ही इसके पास दो-चार ऐसे मिसाइल नहीं है जो सीरिया तक जाकर गिरते हैं तो शुरुवात मैं तिरलोचन इसे करता हूं कि आपका आइडिया क्या है आज के जनरेशन के सामने कि हिंदुस बड़ा है जिस्तान कैसा सुपर पाउर बनना चाहिए